कल न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच मुकाबला खेला गया था। न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 402 रनों का लक्ष्य दिया था पाकिस्तान को। और आपको बता दें कि कल का जो मुकाबला था वो डू और डाई वाली सिचुएशन थी न्यूजीलैंड के लिए भी और पाकिस्तान के लिए भी। अगर न्यूजीलैंड जीतती तो उसके पॉइंट्स टेबल में 10 पॉइंट हो जाते और वो एक कदम और करीब हो जाते सेमीफाइनल के। वहीं अगर पाकिस्तान जीत जाती तो कहीं ना कहीं वो अपनी उम्मीदों को जिंदा रखती। लेकिन आपको बता दें कि पाकिस्तान 21 रनों से जीत चुकी है। डीएलएस मेथड से जीती वो, क्योंकि बारिश आ गई थी, फिर खेल शुरू हुआ, फिर बारिश आ गई, उसके बाद से खेल कंटिन्यू नहीं हो सका। इस वजह से पाकिस्तान जो थी वो 21 रनों से जीत गए। लेकिन प्लेयर ऑफ द मैच रहे fakhar zaman। क्या शानदार पारी खेली उन्होंने, इक्यासी गेंदों में 126 रनों की नाबाद शानदार पारी खेली है 155 के स्ट्राइक रेट के साथ, जिसमें 8 चौके और 11 छक्के शामिल थे। बहुत ही शानदार पारी खेली है और इनके बल्लेबाजी के फैन Kane Williamson भी हो गए हैं, जो न्यूजीलैंड के कप्तान हैं। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि Kane Williamson ने क्या कुछ कहा है fakhar zaman को लेकर। मौसम ने अपना किरदार निभाया लेकिन पाकिस्तान से दूर नहीं कर सका। fakhar zaman उसके लिए मैदान कम बड़ा था, उन्होंने बहुत ही शानदार खेला और खुद को हर एक मौका दिया। fakhar zaman को पहले ड्रॉप कर दिया गया था पाकिस्तान टीम से, उसके बाद से फिर इमामुल हक और अब्दुल्ला शफीक की जोड़ी जो थी वो ओपनिंग कर रही थी, लेकिन फिर इमामुल हक भी नहीं चल रहे थे, कभी रन बना रहे थे कभी रन नहीं बना रहे थे, लगातार फ्लॉप हो रहे थे। फिर अब्दुल्ला शफीक और fakhar zaman को लेकर आया गया। बांग्लादेश के खिलाफ भी fakhar zaman ने शानदार पारी खेली, हालांकि शतक नहीं लगा पाए थे लेकिन बहुत अच्छी पारी खेली, ताबड़तोड़ पारी खेली। उसके बाद से कल के मुकाबले में तो वो प्लेयर ऑफ द मैच रहे, बहुत ही शानदार पारी खेली। fakhar zaman और बाबर आजम की जो पार्टनरशिप थी वो कहीं ना कहीं रीजन बनी पाकिस्तान की जीत का। वरना अगर बहुत लोग का ये भी मानना है कि अगर पाकिस्तान 402 रनों का लक्ष्य जो था न्यूजीलैंड ने जो दिया था वो चेस करती तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान हार जाती। लेकिन जिस तरह से fakhar zaman बल्लेबाजी कर रहे थे, न्यूजीलैंड के बॉलर्स को छोड़ ही नहीं रहे थे, हर बॉलर को पीट रहे थे, चाहे मिचेल सैंटनर हो, चाहे ट्रेंट बोल्ट हो, चाहे टिम साउदी हो, चाहे ईश सोधी हो। ईश सोधी का वो जो एक ओवर था जिसमें 20 रन पिटे थे, बहुत ही महंगा हुआ और कहीं ना कहीं वो मैच का टर्निंग पॉइंट था। इसी वजह से पाकिस्तान जो थी वो 21 रन से आगे चल रही थी और जब मैच कंटिन्यू नहीं हुआ तो डीएलएस मेथड से जीत गई पाकिस्तान। आपको कैसे लगी fakhar zaman की पारी और आप Kane Williamson के स्टेटमेंट से कितने ज़्यादा सहमत हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और साथ ही साथ toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें।